हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? और आपके अपने चैनल में आप सबका स्वागत है। राम राम जी, कैसे हैं आप ज़रूर बताना। यहाँ पे मैं अपनी आराम से चाय पी रही हूँ, घर में मैं हूँ और कोई नहीं है। बच्चे गए ट्यूशन, ये अपने बाहर बैठे हैं, बाहर मतलब टहल रहे हैं। मैं अपनी चाय पी रही हूँ बच्चों को खिला पिला के। शाम के मैंने चार बजे से अपना ब्लॉग स्टार्ट किया है और बस सोचा, कुछ सोचा विचारी में लगी थी, कुछ क्या बहुत कुछ सोचा विचारी में लगी हुई थी, क्या सब आप लोगों को पता चल जाएगा। तो फ़िलहाल मैंने चाय के साथ एक फ़ैन लिया है और खाया है। दिन में खाना नहीं खाया था क्योंकि बुटीक से लेट आई थी, तो इस वजह से फिर मैं शांतिपूर्वक, मेरे दिमाग में हलचल मचती है ना, तो शांतिपूर्वक बैठ जाती हूँ और बस कुछ नहीं करती। फिर बहुत देर बैठ ली, मैंने बोला अब काम में लग जाओ। सिलाई मशीन नीचे रखी हुई थी, बच्चे कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ छेड़ते थे और घर ना फैला सा मुझे दिखता था। तो मैंने चाय पीते पीते दिमाग लगाया, मुझे मशीन वहाँ से सिलाई मशीन को उठा के वहाँ और कहीं एडजस्ट करना चाहिए। फिर कहाँ वहाँ पे रखते हैं बैग वगैरह, और सर्दी आ गई तो फिर रजाई वगैरह उसमें अलमारी में रख जाई। तो फिर मैंने बोला यहाँ मशीन रखते हैं, इस वाले छोटे वाले अलमारी के ऊपर, और यहाँ से बैठ के मैं सिलाई भी कर सकती हूँ। अब देखिए, कल बोल रहे थे कि ऐसा नहीं है, ये सिलाई मशीन का मुंह इस तरफ है और आपको कैमरे में इस तरफ दिख रहा है, मतलब सिलाई मशीन जिस तरफ हाथ है ना उस तरफ, कैमरे में इतना फ़र्क होता है। कल झूठ बोल रहे थे कि नहीं ऐसा नहीं ऐसा है। इस सिलाई मशीन का मुंह गेट की तरफ नहीं है, अलमारी की तरफ है और अभी उस तरफ दिख रहा है, तो कितना उल्टा उल्टा दिख रहा है ना। तो देखो यहाँ पे बैठ के मेरी अच्छे से सिलाई भी हो जाएगी, मेरी मशीन भी एक साइड से रखी जाएगी और मैं ज़्यादा मशीन को छेड़छाड़ कर नहीं सकती हूँ। और मेरी मशीन ना एक ही सिलाई पे चलती है, इसको मैंने आठ सौ रुपये की ली थी, पुरानी, काफ़ी टाइम हो गया इसे, तो मैं ज़्यादा छेड़छाड़ करूँगी तो जो चलती है वो भी नहीं चली चलेगी। तो मैंने यहाँ पे बैठ के देखा हम हाथ सही चल रहा है कि नहीं चल रहा, तो सब परफेक्ट है। थोड़ी सी साइज़ नीचा पड़ रहा है तो मैं तकिया वगैरह करके एडजस्ट कर लिया करूँगी, बैठ के आराम से सिलाई भी हो जाएगी, सिलाई का सामान भी ऊपर रख जाएगा। तो बस ये था, और ये सारा समेट दूंगी, सारा सिलाई वाले का सामान वहीं पे मैंने रख दिया। और पता है कल एक कमेंट आया आपके, आप उनके अभी एक उनका फंक्शन हुआ वहाँ क्यों नहीं, तो वो लोग भाई बहुत बड़े बड़े यूट्यूबर को बुलाए थे, हम छोटे छोटे यूट्यूबर को, क्रिएटर को नहीं बुलाए थे, तो बिना बुलाए थोड़ा जाया जाता है। विजय जी उनका फंक्शन वगैरह था, तो हम लोगों को क्यों वो बुलाएंगे, और ना हम उनको जानते ना वो हमें जानते। बड़े बड़े क्रिएटर्स होते हैं ना, हम तो अभी बहुत छोटे हैं, बहुत छोटे हैं, पता नहीं क्या जो वो करते हैं वही हम करते हैं, पता नहीं कहाँ मेहनत में कमी रह जाती है, यही समझ में नहीं आता। कभी कभी मन करता है बहुत, पता है ब्लॉग में बहुत ज़्यादा मेहनत होती है, सब छोड़ छाड़ करके बाहर में जाए, सारा छोड़ दो मत कर। तो फाइनल लुक ये वाला है।
कुछ समझ में नहीं आ, आ रहा था मुझे क्या करूँ। कभी कभी ना बहुत डिमोटिवेट हो जाती हूँ। मैंने अभी दो दिन से ये एक बात कह रही हूँ, मैं इनसे भी यही कह रही थी, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही हूँ ब्लॉगिंग में, तो क्या ही मैं बताऊँ। तो यहाँ पे देखिए मैं बर्तन अपने देखिए कितने सारे मेरे बर्तन हो गए हैं, बर्तन भी साथ में धोती जाऊँगी। देखिए मयूर जग को भी धो के मैंने पानी उसका फेंक दिया, उसमें भी बोतल लगा दूँगी। इधर मैं दाल चावल बनाऊँगी, ज़्यादा कुछ नहीं बना रही, दाल चावल और चार दाल चावल बनाए, रोटी ना बनाए ऐसा तो हो ही नहीं सकता, रोटी बनानी पर ज़्यादा नहीं, चार पाँच। वीडियो को स्पीड कर दिया है और बस इनको करने बर्तन धोती जा रही हूँ, उधर मेरी दाल बनती जा रही है। दाल में ही मैंने चार पांच आलू डाल दी, तो धो के अच्छे से ये काम बहुत जल्दी हो जाता है, तो इस वजह से। और इसी वाले कुकर में दाल को कढ़ाई में तड़का दे देंगे, इसी में कुकर में चावल बना लें, दो रोटियों का मैं आटा गूंद लूँगी। और बर्तन देख के ऐसे लग रहा है कहाँ से काम शुरू करें कहाँ से ख़त्म करें, यही नहीं समझ में आता। पर कोई नहीं, देखो मैं तो एक ही बात जानती हूँ, जो हमारे नसीब में लिखा है ना वो होके रहेगा। हम कितने ही पैर पीट लें चाहे कुछ कर लें, जो होना है वही होके रहेगा। बस अपना कर्म करते जाएं, तो वही मैं करती जा रही हूँ। और नहीं तो फिर एक दिन हमारा आपका रिश्ता टूट जाएगा, मैं अपने घर आप अपने घर, है ना। कभी कभी ये सब बहुत बातें दिमाग में बढ़ती हैं, मतलब मेरे साथ के लिए कहाँ से कहाँ पहुँचे, तो बहुत अजीब सा लगता है। पर ठीक है, ज़्यादा मैं अब इतना वो नहीं सोचती। पर अभी आप लोगों के कमेंट आए तो इसके ऊपर मैंने बोला, इंस्टाग्राम पे भी लोग वह पूछ रहे थे, मुझे मैसेज कर रहे थे मेरे फ्रेंड वगैरह, तो वही वो बड़े बड़े क्रिएटर जिनके सात लाख आठ लाख मिलियन ऐसे हैं, उनको छोटे छोटे लोगों को कौन वो करता है। तो फिर यहाँ पे मैंने टमाटर काटा, प्याज काटा और फटाफट से दो बारीक बारीक टमाटर काटे थे, प्याज काट लिए, आलू उबल गए हैं, आलू दाल में से मैंने निकाल लिए और इनको मैं तड़का दूंगी। गले में थोड़ा वैसे, और दाल में से आलू उबालते हैं ना तो एकदम करारे करारे से हो जाते हैं। मैंने तेल डाला, चार पांच सूखी वाली मिर्ची, इनमें से दो निकाल लूँगी, आलू के भत्ते में बनाऊँगी। इस तरीके से आलू के पराठे बनाएंगे ना वो भी बहुत अच्छे बनते हैं। सूखी मिर्ची को भूंज के, और ये प्याज डाला मैंने और इसमें नमक और कुछ भी नहीं डालेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। दाल चावल के साथ बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। ये देखिए इसमें मैंने टमाटर डाला और इनको मैंने अच्छे से पका लिया। और आप लोग पहले बोलते थे ऑनलाइन इतनी करती हूँ, रिव्यू इतने करते हो, अभी तो मैंने रिव्यू को भी साइड से रख दिया है। रिव्यू मैं इतने नहीं करती हूँ, इतने क्या आ, मतलब छोटा चैनल है तो उसके अकॉर्डिंग मैं बहुत कम कर देती हूँ, बहुत ज़्यादा। मैं मेरी सारी फ्रेंडों को पता है मैं बहुत चुनिंदा रिव्यू लेती हूँ, नहीं तो मैं नहीं लेती हूँ, क्योंकि मुझे फालतू के रिव्यू करने भी नहीं आते और मैं करती भी नहीं हूँ, बहुत चुनिंदा रिव्यू करती हूँ। आप लोगों ने नोटिस भी किया होगा, बट।
यहाँ पे मैंने टमाटर डाला थे दो और प्याज और सारे मसाले डाल के इसमें दाल डाल देंगे। दाल मुझे नहीं पता कौन सी पीली वाली दाल बनाई है, मुझे आज तक दालों के नाम याद नहीं हो गए और होगा क्या। चलिए <laughs> कोई नहीं। यहाँ पे मेरी दाल पक गया, टमाटर पक गए, मसाला पक गया, इसमें दाल को तड़का वैसे मैं वैसे चमचे से भी लगा देती हूँ, पर मैंने बोला इस तरीके से लगाओ तो ये देखिए दाल हमारी तड़का लग गई है और हमारे चावल भी इस वाले कुकर में थोड़ी देर इसको बनने देंगे। टमाटर टमाटर डाल के खूब अच्छे से खूब टेस्टी करके बनाए थे मैंने। बच्चे घर पे हैं आजकल तो क्या बना, मम्मी बोल रही थी मम्मी कुछ बनाओ कुछ बनाओ। वंशु का आजकल मीठे खाने का बहुत मन है। मैंने बोला अब तो मीठा कुछ नहीं बना रही, अब मैं दीपावली पे ही बनाऊंगी, अभी मैं नहीं बनाऊंगी। यहाँ पे मैंने आलू छीले और इस तरीके से मैंने आलू काटे। इनको क्या करना अभी देखना, चार आलू काटे थे पर आलू काफ़ी ज़्यादा बड़े बड़े थे, इस तरीके से काटे मैंने। आ, मतलब आलू जो टेढ़े मेढ़े होते रहे तो वो भी मैंने फेंके नहीं, इसमें यूज में ही मैंने ले लिया है। इस तरीके से ये देखिए, ये तो है नहीं हम बच्चे ही घर पे हैं, हम लोग ही अपना बस कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं, मतलब अच्छा लगता है ना। आ, मतलब बाहर की चीज़ें तो इतना नहीं लेते पर घर में अपना बना बना के तो खा ही सकते हैं, मन को कौन रोक सकता है, है ना। तो यहाँ पे मैंने आलू छीले, ये सारे यहाँ का साफ़ कर दूँगी, छिक्कल हटा के रख दूँगी। आलू जो बचा है उसको मैंने हटा दिया, इनको अच्छे से धो लूँगी। आलू के छिक्कल और आलू बचे वो उठा के रख दूँगी और छिक्कल साथ के साथ में उठा लूँगी, पैरों में चिपक जाते हैं फिर ऐसे ही रह जाएंगे। तो इसके साथ इनको अच्छे से मैंने धोया, धो के इसमें थोड़ा सा अरारोट डाला और साथ के साथ मिक्स किया। तेल गर्म हो गया है। चिल्ली पटाटो बनाने की कोशिश कर रही हूँ पर काला वगैरह सॉस वगैरह नहीं है, तो बस घर में टेम्परेली, पर तब भी अच्छे बनते हैं। इनको मैंने अच्छे से फ्राई किया, आधा काम छोड़ के इनमें लग गई आधा आधा काम। तब तक मैंने बोला कमरे में झाड़ू लगा देती हूँ, अच्छे से साफ़ हो जाए। वैसे भी आप देख सकते हैं साफ़ है, पर मशीन अभी इधर से उधर की ना तो मट बहुत ज़्यादा बंसू की चप्पल में तो इतनी ज़्यादा बारूद आ जाती है ना, मेरे बहुत ज़्यादा दांत खिसकते हैं, बहुत बहुत ज़्यादा दांत खिसकते हैं। तो मेरा बस चलता है ना, मैं जितनी बार मैं थाली खाने की तो ज़मीन पे बैठ के खाए ना खींचे, मेरा दिमाग चिड़चिड़ा जाता है। मैं थाली वगैरह और रेत का काम मत करो, नहीं करने देती, क्योंकि मेरे दांत बहुत ज़्यादा खिसकते हैं।
तो यहाँ पे मैंने फटाफट से झाड़ू लगाया, सोना अपना लेटी हुई है, फिर इनका होमवर्क वगैरह, स्कूल वगैरह का जो भी है वो ख़त्म करवा देती हूँ। ऐसे ही मेरा टाइम पूरे दिन निकल जाता है। चार, साढ़े चार बजे तो अपने बुटीक से आती हूँ तो बिजी, बहुत बिजी रहता है, पर तब भी मैं खुद के लिए टाइम निकाल ही लेती हूँ और सो लेती हूँ। देखो नीचे ध्यान से देखेंगे तो मट्टी मट्टी है, मट्टी के अलावा कुछ नहीं। उधर मेरे आलू फ्राई हो रहे हैं, इधर मेरा देखिए कमरा भी साफ़ हो गया है। छोटा घर है ना तो थोड़ी थोड़ी देर पे ध्यान रखना होता है कि कुछ फैला तो नहीं है, कहीं कुछ वैसे तो नहीं है। <coughs> क्योंकि हमारा कमरा एकदम रोड पे है ना, तो घर रोड पे है ना, तो सब दिखता है, फिर अच्छा नहीं लगता। हमारा कमरा साफ़ हो गया है और बस पर्दे डाल देंगे और आलू भी सारे फ्राई हो गए हैं। तब तक मैंने प्याज काट लिया था, थोड़ा सा लहसुन डाला, सोना पे टमाटर सॉस मंगाए मैंने और बस प्याज को मैंने थोड़ा मोटा मोटा काटा था और थोड़े से मसाले डाल के, और मैंने थोड़ा चाट मसाले का पाउच मंगाया था, दस रुपये वाला चाट मसाला बहुत अच्छा आता है, आप लोग यूज करना। ये देखिए इस तरीके से मैंने इनको फोड़ लिया, अलग-अलग नहीं कर पाई थी क्योंकि तेल, और तेल दो चम्मच डाला है, बस नाम मात्र के लिए डाला है। इसमें आलू डाल देंगे और ऊपर से मैंने गीले करके मसाले सारे डाले थे और आप ना इनको खाओ, बच्चों के साथ बैठ के बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। अब इसमें मैंने टमाटर सॉस में ही चाट मसाला डाल दिया था, जंजीरा डाल दिया था और बस थोड़ा काला सॉस वगैरह होता ना वो और अच्छा लगता। <coughs> बस हो गया इसको। इसमें टमाटर सॉस डाला, टमाटर सॉस में थोड़ा पानी डाल लिया था क्योंकि प्लेट पे फिर चिपक जाता है ना, इस वजह से। और इसको अच्छे से हिलाएंगे, थोड़ी तेज़ आंच करके जो इसका एक्स्ट्रा पानी है वो जल जाए और बस आपके खाने के लिए तैयार है। ये तो है नहीं तो हम बच्चे तीनों ही मज़ा लेंगे इसका। मैं इनको फ़ोन पे बता रही, मैंने आप नहीं हो, मैंने ये बना के खाया तो वो रहे हाँ तुम लोग खाओ, हम काम में लगे रहे। मैंने बोला आपके लिए मैं रख दूँगी उठा के कि नहीं मत रखना, ठंडे हो जाएंगे। वैसे तो ये होते तभी मैं ऐसे कुछ बनाती क्योंकि वो भी बच्चों के साथ खा लेते हैं, पर वो बच्चों का मन होता है तो फिर वो कभी-कभी नहीं होते हैं तो फिर मैं रख भी देती हूँ। यहाँ पे आ गए हैं, देखिए प्लेट बेड पे रखी है, बंसू को बुला रही मैंने आ जाओ हम लोग गर्मा गर्म खाते हैं, ठंडे ठंडे अच्छे नहीं लगेंगे। सोना को दवाई दे दी है, सोना अभी ठीक है, सर्दी हो जाती है उनको, निमोनिया की वजह से हो जाता है, मौसम चेंज हो रहा है ना तो इस वजह से। तो आप लोग भी आ जाइए, आप लोग भी हमारे साथ इन चिल्ली पटेटो का, हाँ थोड़े मार्केट जैसे तो नहीं है पर स्वाद उनसे बढ़ के है क्योंकि घर के हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं। तो बस इनको मैं, हम लोगों ने खाया, फिर मैं अपना काम करना स्टार्ट कर दूँगी क्योंकि मेरा बहुत ज़्यादा काम है, एक दिन का गैप है तो इस वजह से यहाँ पे मैं, मुझे हुक लगाने थे, हुक मेरे पास ऑलरेडी थे और मुझे रील वगैरह लानी है, हुक और आई बनानी थी।
दस बीस मिनट का काम है, दस मिनट में मेरा काम ख़त्म हो जाएगा। सोना का मैंने होमवर्क करा दिया है। तीन चार दिन से ट्यूशन नहीं गई है सोना, स्कूल की तो खैर छुट्टी छुट्टी है तो इस वजह से थोड़ा सुई में धागा डालने में मुझे दिक्कत होती है। <laughs> थोड़ा टाइम लगता है। खैर सुई में धागा तो सभी को थोड़ा सा टाइम लग ही जाता है, एकदम से तो नहीं पड़ता ना। तो चलिए इसको लगा के सोना का भी काम करा दिया, अपना भी काम होता जा रहा है। काम फ्री कर लिया है, वंशु कर रही पढ़ाई, क्या कर रही हो? मैथ का काम?
हाँ
राइटिंग दिखाओ। इतना दूर दूर?
हाँ।
ये काम कर रही सोना, तुम क्या कर रही हो? सोना की अब तबीयत ठीक है सोना? क्या कर रही हो? मुझे थोड़े से कपड़े, एक मिनट।
काली थी।
कोई बात नहीं, मुझे थोड़े से कपड़े धोने, ज़्यादा नहीं धोने, थोड़े से ही कपड़े तो मैंने बोला पहले वीडियो को एंड करती हूँ, उसके बाद में करती हूँ। वंशु अपनी अभी आज आज की और छुट्टी है, कल से स्कूल चालू है बच्चों के। तो बस <coughs> थोड़ी सी साफ़ सफ़ाई की, ये तो रोज़ का ही है, पर सिलाई की मशीन एकदम मस्त लग रही है, अच्छी लग रही है ना वंशु? वहाँ पे स्पेस खाली खाली सा हो गया है, क्योंकि सर्दी आ गई है। सर्दी हाँ आ ही गई है तो अंदर लेटेंगे तो फिर घर मतलब जगह थोड़ा फैला फैला नहीं अच्छा लगता, एकदम सिमटा सिमटा सा अच्छा लगता है। और शाम सुबह की मतलब हल्की हल्की ठंड होती है, पर धूप तो बहुत तेज़ निकलती है, जब बच्चों को लेने जाते छोड़ने जाते बहुत ज़्यादा तेज़ निकलती है। बंसू मुझे एक ना वाइट कलर की रील ला देना और वो वाला लहंगा निकाल दो जो मैंने मंगाया था,
मेरा वाला।
उसका ब्लाउज तैयार करना है। तो उसका ब्लाउज तैयार करना है वंशु की। अब सोच रही हूँ चैन लगाऊँ या हुक लगाऊँ, अभी तो मैंने कुछ भी डिसाइड नहीं किया है। देखती हूँ, मैंने हुक निकाल के रख ली, काफ़ी टाइम पहले मेरे पास हुक का पाउच पड़ा था <clears throat> वो मैंने कब से रखा था, आज फाइनली काम आ ही गया। बाल खोलो, चोटी वोटी बना दूँ। और वो वाले ठाकुर जी के कपड़े अलमारी में रखो उनकी में, गंदे हो जाएँगे। चलो रसोई का काम सारा ख़त्म है। दाल चावल बनाए थे, फिर ये थोड़े से बनाए थे, इसमें पूरा दिन ऐसे ही निकल जाता है। ये रहते नहीं है, ये तो चले गए, सुबह ही चले गए। बोलते हैं मेरे पीछे से चटपना करती बना बना के खा लेती हो। बच्चों की छुट्टी होती तो आप लोगों को पता ही है, ना करते हुए भी करना पड़ता है और फिर अच्छा नहीं लगता, बच्चे मांगते हैं तो इस वजह से। चलिए बाय।